है तो आज हमारे पास में जून टूइटी त्री एपी वेन वन सारी बाते मैंने आपको पहले बता दिन थी दूबार बता देता हूं पॉडी मार्क्स का कुश्चन पेपर होगा पॉडी हम से क्यूद है एबी सीडी चार ओप्शन होंगे चार में से आपको कोई एक उप्शन सेलेक्ट करना ओगा सौफ्ट पेंसिल यानि बहुत ज्यादा डार्क पैंसिल से आपने काम नहीं करना है एजवी पैंसिल आपके पास होनी चाहिए पेपर में सारे पीपर में चल्कूलेटर लाओड होता है एने टुक्शन आपको एक माग पर होगि पहला पेपर वह मारे पास data sheet ka page होता है सही है चलो विच इस नाट अन असाई बेस युनिट कॉन साइंप्र एसाई बेसिए विए सिर पोलाएंट पिर बोलना है इस प्रिस थे चुनिशन क्या होती है स्टेयर ठीक है और जब आप स्टेयर की बात करते हैं तो स्टेयर के वॉलियम का फॉर्मला होता है पॉर अपॉन थी पाइब आर्पी नाउ डू अवरेज वेडियस हमारे पास जो कि वेडियस कितना है अमारे पास मॉलिक्यूल का इडस आउं जी बिटा जी बिटा टैने च्सवर माइनस एट एट सेंटिमीटर इंड़्या वाई रोट दौड द वैल्युव इंस संटिमीटर बिकास हमारे पास यहां पे संटिमीटर क्यूब धिर वाल्यू पॉट करो यह थ एथी प्रिटी रहा पाई आपिए रिक्षान श्कूननीट वायनेश वायनेस एक्स बाग जर साहिए हमारे पास फ्रड़ प्रड़ मैंनेश विफट्टी-छाथ एक्सविट ट्रड़ जो है 4.18 informant 24 बोल रहा है, थोपैनल, –24 4.18 10 गोलव माइनस 24 इससेटीमेटर कुप जैसेटाएथ और एक सिंगल आ मॉलेक्यूल का वॉलिम न 50 सेंटीमेटर कुप में कितने मॉलेक्यूल आ जाएंगे, हमने बोला, वन मॉलेक्यूल हमें इतना वॉल्यूम ग्यादर करके दे रहा है इतने मॉलिक्यूल होंगे कि 50 cm3 का वॉल्यूम ग्यादर करेगा विल्यू क्रॉस मॉल्टिप्लिकेशन और जाएगा श्च्छ क्या आगा वण पॉड़ाइगा टॉन एकशने उन्ट फाइजी वान टॉन फॉकस ओंडा एक्सक्वनेट के टीफाइफ हमारे पार है कि देला है हुआ हमारा अंसर बनगेगा है तुब है यह न अग्योज़ थे मिन ड़ा आप से कहरा कोपर पाय मैंद रूदा टू दियमिटर इस बिल्डर मेंजर्स मिल्डर मेंजर्द अधर दियमेटर फिस तैम पाय तरहम तो च्टिम इंड जिटील कजिट्टर्ट इस तो डिजिल्ल कालेपर से पांच मरतबह उसने मेजर मेंट जो हैं वह लिए हों मेजर मेंट आपको दिखाई देखिए आप अपसे क्या का जा रहा है आप से कना जा रहा है वाट प्रिस्क्राइब्स एंधिश्मेंट की मेजरमेंट कैसी तो बेटा थे खो या कैसे सब्सक्राइब ट लिकारी करीब करीव तो प्रिसाइस दिया जो ऑश्राइन वह दो आपको पीजिन रही है आपको इस अपना परेसाइज है लिए अगरेट नहीं है प्रेचिन आपको प्रेसिजिन अफोगे शुट बी क्लोड टेशार एक अधर 48.01 47.99 48.01 48 47.99 आपको अधर बेर वरी दूख विछ विश अधर तो यस यहांबे प्रेसिजिन तो है यह बट इस यू कंपेर अव्ल थीज वालियो पित देड्रू वालियो यह फार अवे फॉं धिए तुव वैलियो यहां पर एक्टुरेशी यह सर एक्टुरेशी मतलब एवरेज ओ गया न एक तरह से का मतलब होता है क्लोज विद्धा अक्यूरेट है सब्सक्राइब अक्यूरेट नहीं है तो हमारा डियांस अपने पास इस तरीटी से दिलिक विद्धा आगे बढ़ते हैं तू फोर्सिस इच अफ टेंग नियूटन एक टेटा पॉइंट पी आज शों रांगल बिट्वीन दिरेक्शन ऑफ दा पॉर्स इस वटेंटी डिग्री सब्सक्राइब है क्या किया रहा है आप से अब यहाँ पर तो देखो वेटा सब्सक्राइब रिजल्टन फोर्स जी वेटा सब्सक्राइब कॉश्च वाला पॉर्मूला क्योंकि हमारे पास जो लाइन है वो वन ट्वैंटी डिगरी पर होता तो पाइफागर थेरम लगता यह है वन ट्वैंटी पर अभी कर देते हैं लेकिश्कों क्या मसेला लाइए कि अच्छा देखते हैं क्या से नहीं हमारे पास यहां पर बंदता है तो एक तरीका में आपर देखता हूं मैं अगर इसको इसकी कॉंपोनेंट्स में रिजॉल्फ करूं हमारे पास यह हो जाएगा जहां से एंगिल बन रहा है एंगिल कुतना है ट्रटी दिग्रीज तो नाइंटी यहां पर आ गया यह जाएगा टेन कॉस्ट थर्टी और यह जाएगा टैन आउन अब इसकी एक्जिस्टेंस फटम होगा यह नहीं विड़ा तो हम देखो मैं क्या कर रहा हूं टेन कॉस्ट थर्टी इसके बराबर होगा इस पॉइंट सिक्सेश्ट थिए अब मुझे एक बात बताओ यह फाइब न्यूटन और यह टैन न्यूटन क्या है ऑप्सिट डिरेक्शन में है तो क्या होगा कैंसल आउट होंगे और बच्चे का हमाँ पर सिर्फ पांच अब देखो मेरी नई डाइग्राम कुछ ऐसी बने गई है वान विच इस पॉरेंट इस सिक्स न्यूटन जो के इस से आ रहे है एंडी अधर जो के इन दोनों की सब्ट्रेक्शन से आ रहे है और अब हमारे पाथ अपॉर्डिंग ती दा पाता गॉर्ट तीरम रिजल्केंट आएगा इस पाहिए मैंने तो कॉस्ट्रीट आ लगाया था उससे भी सही आया था कॉस्ट्षीटा वाइला मतलब मलब जो है न मैंने इस तरह वेक््रडाइग्राम को मनाया ने इसकी जो हैड़ पर दूसरे की टेल आईगी तो इसको उसका एंगल सिक्ष्टी डिग्री बन रहा था तुमने यहां पे अंगिल बनाया है तो कॉस्टीटा वाला फॉर्मला लग गया था तो इन दोनों के बना के उसकी वैलियू नहीं निकाल सकते पुलिस के डाइग्राम ठोड़ी है कि आप बनाओं और पिर इसको मेज़र करो इन इस से लेकर दूसरे टैन पर टू टेल कैसे होगा वेटा टैन से टैन कि आप टिप से टेल जोड़ी जा रहे हो देखो ना यहां पर इसकी टेल से इसकी टेल मिली गी है समझे है तो एक यह तरीका है ठीक है जो कि हम लोगों ने फॉलो कर लिया है दाड़े दाओ वी फाउंड आर आंसर तो आगे बढ़ते हैं ताओ लेट्स हेड तूवर्स कुश्चिन नंबर फाइड नंबर फाइड नंबर फाइड में आपसे क्या बोल रहा है अबजेक्ट मोब दारक्ली संपी दुआ अब्जेक्र लोगों फी से आर गो है विम दो शौटर ताम स्किं अब्जेक्ट मोफs रॉं मीटुटू आ पूजेक्ट निककिया तू डन नू आरगे बढ़िगे बढ़िटू पुडॉं धी थाशिया विलीचश्चिन अब्जेक्ट अब्ज पास सही है तो बेटा देखो देहाब देखो आवरेज श्पीट नहीं क्यों यहां पर हमारे पास दोनों की आवरेज श्पीट सेम क्यों नहीं होगी फिकास आवरेज स्वीट का फॉर्मला क्या होता है उसर्जेंस ठाइबुट लगे टेटोर वे क्यों सेमें अवरेज वह सिग्यों क्यों नहीं होगी जिसेंच यहां पहिंसे स्विलोश् souffleशेंट क्विट विलो से क्यों समक्त Gospel रितम пры्म पीटो आर इसविलोश मेंद यह देख प्ट अपर विडियंद में टेख तो यहां पर तो आवरेज़ का वालत हो गया तीसरा यह सेम डिस्प्रेस्मेंट बिटा डिस्प्रेस्मेंट की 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 डिस्प्रेस्मेंट क हमारे पास displacement P2R directly या फिर पी टू जाओ क्यों आड जाओ दोनों सिनारियो में हमारे पास displacement जैंड पी टूर आए यह थे हैं आप देश्वेंट देश्टेंस नो डे दोंट आप बिसेंड पार लेकिन क्यों थोड़ा उपर इनफ भी से तो क्या हुआ बेटा हमारे पास displacement क्या होती है अगर मैं अपने घर से कहां पहुशना है बताओ लेट से डॉल्मन मॉल बाय एर जा रहा हूं तो भी डिस्प्लेस्मेंट यह है लेकिन अगर मैं घर से बाय रोट जा रहा हूं तो मेरी एककार्डिंग से अंडिंग पॉइंट क अब्धी ओई है तो न सुरत है मैं इस्प्लेस्मेंट से मोई कि इस्प्लेसमें यह है है हमारे प्रास से अंदस्र फोगिसर ना अबल एफिक्ट तो एक इस इनिशल वीड फिल्वेटर पर जो नहीं बॉच्छे एंगल उन गर्फिटी देए बिश्यल इंगलिशन तो दिय अबब दे ग्राउंड डाइज बीच बार दे ग्राउंड जो कि हमारी बॉल में रीच की है इसमें इसमें और हमें रीट की बात हो दिये तो बेटा हम वोटिकल एक्सिस की बात करेंगो तो एक काम पहले यह करो आप आप वाई जीरू व्लाउस्टी इना स्कूर्श की कॉंपोनेंट्स में रेकडाउन करें तो जहां थे एंगल बनता है वह कॉस का फंक्शन होता है बे इसे एक इनिशल व्लाउस्टी कितना होता है राइन पॉइंट वोगा वर्टिकल एक्सिस में फाइनल विलोस्टी हमारे पास क्या है मैक्सिमम हाइड पर जाकर बॉडी दुख नारियो चल रहा था हमारे पास इनिशल व्लॉटी है फाइनल लॉट्टी बात कर रहा है minus nine point eight one ms minus two initial lost year final lost year my pass and what do we need to find maximum height that is displacement uh equation of motion lagni chaiye third equation of motion you need to find out that we are minus two square upon two way we am our pass zero you am our pass nine point two divided by two multiple minus nine point nine point two divided by four point four point nine zero five you uh uh yeah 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 पॉर्पोइंट पॉइंट पॉर्ट से बना रहा है एक चीज चैनल आंसर इस कैलकुलेशन को फॉलो करो कि तो नहीं तो नहीं तो नहीं तो आगे बढ़ते हैं कि तरफ विचिन सवेंट मैं हमारे पास क्या बोलना है बाइस है और कुछिन 7 में हमारे पास इक दिखाई देरा है इसके कुछिन 7 में क्या बात होती है कह रहे हैं कैमरा ड्रोन अफ मैस 1.2 kg forward at a fixed point above the ground the drone has four propellers in time of one second each propeller pushes the mass of 0.4 kg of air vertically down here assume that the air above the propeller is stationary what is the speed of the air leaving each propeller what is the speed of the air which has every propeller leaves us here so let's see what we have to see what the propeller is in the air above the propeller is stationary व क्तलि को अईाट और आगी की बचेशन परे इनने की इसार पांटति कारो आगे शीड already wanna पांट। कि स्टेशनरी है हमारे पार कि बिटे कंडिशन यहां पर आइगेस अपोर्ट पोर्ट और बैक्वर्ट पोर्ट डाउन्वर्ड पोर्ट जो है ना उन्हें को हमारे करके चलना पड़ाइगा इस चलो देखते हैं क्या बनता है अटे से नेरियों मेरे पास इन यहां पर चार फैंड वन फूर्ट चार फैंड है हमारे पास सब्सक्राइब और इन चार फैंड के पॉइंट आफ यू से हमारे पास जो फोर्स लग रही होगे ना वह हमारे पास फॉर टाइम डोटिए ठीक है अच्छा हम जानते हैं फोर्स का एक फॉर्मला क्या फोर्स दे रेट फ चींज फ मुमिंटम सब्सक्राइब पास है तो मुझे आपर क्या बताए बटाए बिटा मास ओफ दा ध्रोन बताया बहुत सब्सक्राइब क्या करेंगे जो फोर्स है उसको वेट से रिप्लेस करेंगे और डेल्टा पी की जगह पर लिख देंगे एम डेल्टा भी अपॉन टी तो डेल्टा यह हो जाएगा एम जी ठीक है पी ऐसे रहेगा और हमारे पास है वी क्या हो जाएगा अगर आपको समझाओ मैंने एम के साथ डेल्टा क्यों लगाए वी के साथ क्यों ने लगाए है बिकॉस हमें सिंगल प्रोपैलर मैस ऑफ एर कितना वर्टिकली डाउनवर्ड पुश कर रहा है हमें पता है ठीक है चार प्रोपैलर मिलकर जितना मैस डाउनवर्ड पुश कर रहे हैं उसको हासल करने के लिए हमने आप डेल्टायम कर दिया तो यह देखें अब क्या हो रहा है पीड निकालने के लिए मास ऑफ दा ड्रोन क्या है बन पॉइंट टू केजी ग्रावटी ओपर तो नाइंट वन और ताइम कितना गेविन है ताइम केविन हैं हमें वन से पॉइंट टॉटल डाउनवर्ड फॉर्स मिलेगी जितनी टूटल डाउनवर्ड फॉर्स होगी क्योंकि हमारे पास यहां पे जो प्रोपेलर है वह में इस्टिल हुआ हुआ होगा विटा चलो देखते हैं 1.2 मौल्टिलावर्स नाइंग एट वन शेवन पॉंट पॉंट्री फाइफ सेवन चीपाइफ सेवन पॉंट थी जिए जो जाये का सावन पॉंट तो सेवन पॉंट्री शेट्स पास चावन आया है इसलिए कि उसने हमें ना सिंगल प्रॉपेलर जो मास डाउनवर्ड पुश कर रहा है वो बता है अदलब लट सेगे प्रॉपेलर कितना मैं डाउनवर्ड फुश कर रहा है यह का वो बता है बट दिस नॉट था ओल मैंस बींग पुश्ट को मॉल्टिबलाबर फोर करना है तो टोटल मैंस को हमने यहां पर डेल्टा हैं के दिया अब मोमिंटम चैज़ हो बहले स्पीट चेंज गो मॉमिंटक में चेंज आखे लाएं आप चारों स्पीण से ट्रेफिड्ट से ट्रेवल करें तो सपीड यहां पर कॉंस्टिन्ट ओगी और आपर किया बात हो रही है सो के और कुछ प्रिक्ट स्थराइंग अज सभाडर को सिविग आके सबwasser Ryan perform आपन करेंग टेर लिए थे था छिड पर को सब्सक्रेंट डबिज का धिस वी सर बीननोल ये सर्ट सर्ट ये तिस रसे सर्टी सर्ट को जग को सिर्ट अवैंड अपरी श्यचर्ट एपर्ट सब्सक्राइब है नाफर बीट जडेश्ट अव्टिफान देश्गान अट विल्सेम व्ट एंड गणि लुटत वाट पिया है तो उस स्पिनिंग फोर्स की वजह से तो उस स्पिनिंग फोर्स विच एक्टिंग तोर्ड थे सेंटर अफ दा सरकेट इस जब लिए टिक है तो अर्थ इस्पिन कर रहे है अब भी जुए नए तो अपर से रहे है ए तो आपकेटगाए तोद। अब जो औरव्य विचाओ लिए टिक हैं लिए ट्रोल रिए धाई नोयए टॉच्ट फोर्स नमर नाइन है, अच्छा यहां का मार पर mixed questions होते हैं मिटा कुछ high difficulty होते हैं, कुछ low difficulty होते हैं, सही है, so we have mixed type of questions small ball is hairy at the surface of the liquid oil in a container the ball is released from rest and falls through the oil the ball has a lofty viscous drag force acts on the ball सही है, क्या कह रहे हैं आप से which graph could be could show the variation with V of force पेटा मैंने आपको क्या बताया था थोड़ी जिर के लिए oil से बाहर आके air में आजाता है मैं बाइक चलागा मैं जितनी बाइक की speed बढ़ाओंगा मुझे हवा उतनी ज्यादा लगी मैं क्या बोलूंगा so ball is released from rest ठीक है so release from rest के point of view से हमारी initial velocity जिरो और ने चाहिए सब में फ्लास्टी की वैलिवर बीडों से दीडों से दीडों से दीडों से इस दीडों से चाहिए सब्स थूदा और से और से जिडों से चाहिए and falls through the oil सब्स तो falls through the oil सब्सक्राइब और सी में देखो विलासिटी बढ़ती जा रही है बड विसक्राइब पोस कम हो रही है एक एक वक तक बढ़ लिए जैसे जैसे विलासिटी बढ़ रही है बढ़ रही है यहां पे हमारे पस कैसे नहीं है और डी बच रहा है तो यह में क्या हो रहा है विलासिटी बढ़ लिए तक रहा है था रहा है तो बचता है एक विलासिटी भी लिए विसका रहा हो बढ़ लिए तो यह हमारे पास आंसर बनता है एक है थे कर आगे बढ़्ता है तो प्रोड़ ले आगे बढ़ता है लेए झाल अगे बढ़ता है और व्यूट्र आगे बढ़ता है रहाँ, प्रोडिट रहाँ, एक बच रहाँ तान आगे Deputy लिए 5 का बच्छों अगे वाट रहा है वहां प्रोड़्ट प्रूट सुर्टटी okay after collision the object of mass m rebounds in its initial path with one-fourth of its kinetic energy before the collision what where what is the speed of the object of mass 4m after the collision so collision ke baad hamaray baas 4m ki speed kya hog bol raha hai after collision mass johana woh half of the quarter of the kinetic energy se rebound hoa hai okay hain kahi pa hama baala hai ki elastic collision hain kahi pa nisi bahani baata wa hama ki elastic collision hain so what else we are going to do dhekhaan dhera isper working karekhaan kaya finadi ho amare paas baeht saka hai ah उब जब बाद गया जडिसे दुटे इसे कर जडिया है भी से ठाटेशे जडिए प्रफोड़त प्रेश आडिया है अच्छा, what is the relationship between kinetic energy and speed, kinetic energy and speed का relation मा directly proportional to the square ठीके है, विटाख कर kinetic energy हमारे पास quarter हो गई है का मतलब speed हमारे पास half हो गई है टीक दीप क्वान वाइब, जी की दो बैं, यह अब जब लगाऊंगा प्रिंसिपल उप कंजरवेशन हो मोमेंटाई या बोल रहे है पीड ओफ मैस पॉर एंपन एंट उटू बडाबर होता है एंट इवन एंट इवन प्लस एंट इस एंट इस तुट में यहां पर बोला हुआ है इसका मोमेंटम पूरा जीरो हो गया आफ्र कोलीजन हमारे पास एम वाली बॉड़ी रिबाउंड हो गई है विच कॉट्र कानेटिक इनलजी का मतलब क्या उसकी स्पीड क्या है पहले के मुकाबले में हमारे पास हाफ होगे स्पीड पहले के मुकाबले में हाफ होगी है तो क्या होगा यह हम्तु हमारे पास क्या है और इसकी स्पीड हमें निकाने में इसे ही रखा माइनस हाफ हो गया यह वाला पूरा फिगर लेकर आगया तो एक पूरे एम यू में से आफ एम यू निकल गया तो बचा क्या आफ हम एम से हम कटा ठीक है और तो वी हमारे पास इसके बराबर आजाएगा वी बराबर हो जाएगा एगा वन ओवर टू और पोर भी आगया डीवाइड हो गया तो गी हो गया वन ओवर एक झाने यह लिए ज्योवरेग है विद्दैए बढ़ा, एंद बी हमारे पास क्या हो रहा है? यू ओवर एक अच्या एक चोटी सी निस्टेक हो गई यह एक मिल्टी हो गई एक मिल्टी सी चोटी सी इमी बडी सी निस्टेक है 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 रेबाउंड बोला है उसमें इना पर माइनस लगाना चाहिए राकी 지금оп sophomore तो म उ प्लस 3.2 3.2 4M इक मधा हमारे पास व क्या जायेगा 3 अपॉन वय तो व वस्ञा पॉन इंबारे घाओ दी अंसर बने रहा है तो यह हमारे पास कुश्चिन नमर टैन हो गया कुश्चन आते हैं हमारे पास कुछ हाई डिपकल्टी होते हैं कुछ लो डिपकल्टी होते हैं जबन इंडरे दाहा हमोने टकल करेंगे चेगे ज्याए द्रीवर अफ़र अप्राल्ल प्राइपलाइस फीर्डिर्टी प्राइल पासर इस फ्रेर प्राइण बेकल्टी होते हैं यह पोर्स जिकाए होगे एच पोर्स अग्निटीड फिटीन में होता है आक इन देरेक्शन शोंगा स्टेरिंग वील हाज डामीटर 4.4 मुटर वार इस टॉर्ग इस देट वंदर स्टेरिंग इटा एक पो पहले हम काम करते हैं कि हमारा प्रेवल तो प्रेवट के मताबिक हम अपनी पोर्स को दी पॉपोनेंट में ब्रेक्डाउन तो लाइख इस विए हो जाएगा हमारे पार इसटीन कोश्टीफाइब और यह जाएगा फिटीन इस टाइम इस टीफ़इब अगें इस टीफाइब इस टाइम इस टीफ़इब अब यह जो दो फोर्स एडर ना देखलो पैली तो चीज़ यह कैंसलिंग आउट एदर इसे टीफिफिटिशन इस ऑप्रभिट दूसरी चीज्च देर अक्टिफिट ऑन पपे पिट और पे लगने वाली कोई भी फॉर्स मोमें प्रोडियूस नहीं करवागते हैं इस अन इलास्टिक पोलिजन ना नेसेसरी बिटा तब तक वह अपने लास्टिक पोलिजन का डिस्केशन नहीं लेकर चलना तुका ओक्या थो फोर्स जो हमारे पास हैं जो मोमेंट प्रोडियूस कर वाएंगी जो देखके बताओ क्या मैंने कपल फोर्स के सकता हूं जी सर पर्फोर्स के लिए हम लोगोंने फॉर्मला के डिसके दिसक्स किया था बिटा कपल फोर्स का जो टौर्ट होता है वह सिंगल फॉर्स उठाओ और उसे दिस्टेंट बेटीन दा पोर्से से मुल्टिप्लाई करें प्रे हो जाएगा 15, sin 65 5.437 D आंसर 5.43 वह बंगा रमारा लवाप आगे बढ़ते हैं वेशन नमर 12 जिसमें हमसे बात हो रही है कह रहे हैं आफार्मर इस ट्राइंग तो लिफ्ट दा कॉर्णर अफ दा लार्ज वोटर टेंग जीरा मारे पास लार्ज वोटर टेंग लार्ज बढ़ते हैं वेशन वेशन में पे बढ़ते हैं जल्यकि वारी वो त्सकुंसे टिए लिए निए र्जारिग। कि लिए लूम इस और टेमिट की अट्रॉट के लिए विए लूमगर रोड जबंग लुए लूम पिवर्ट्ट कूछले जवाटाड। कि यह मारा कॉंसर मोमेंट है लग रही है हमारे पास यह कॉंसर मोमेंट होगा तो क्या होगा हमारे पास मोमेंट जो है वो ज्यादा होना चाहिए सही है अब इस यू और पूछ रहा है विच चेंज मस्ट इंक्रीज अपवर्ड फोर्स बढ़ाओगे जिसके जैते मोमेंट बढ़ेगा हमारे पास क्या होगा बेटा अगर मैं इसको इस तरह देखता हूं तो यूजिंग दा लॉंगर रॉड और मुविंग दा पेवेट क्लोस तुद टेंक बात बुल्कुल ठीक है तो मुझे अभी तक यह सही लग रहा है आगे पढ़ते इसलिए नहीं होगा जब अगर मैं टेंक को टेंक से दूर करूंगा तो मुमेंट बढ़ जाए तो मुमेंट बढ़ने का मतलब मुमेंट नहीं बढ़ा हमार से कंडिशन पूछ रहा है कौन सा चेंज अपवर्ट फोर्ट को बढ़ा रहा है तो इसलिए तो यह तो परपेडिकलर इसलिए बढ़ जाएगा जिसकी जैसा हमारे पास मुमेंट बढ़ेगा तो यह हमारा रॉंग होंगे तो यह जब आप शौटर रॉड इस्तमाल करोगे ना तो आपको यह ली फोर्ट भी बढ़ानी पढ़ाई उसने बोला है इस फोर्ट शुट ब यह जब आप रॉंग चुट रॉंग को ब सार्च इसलिए उस्टक में अविगाई उस आप्साम ड्या ना क्यूत लुट वह जा रॉट पॉट का ली ना कि पाट दिल्मेंट आपको जा पॉर्ट जा शुट कि ली आपको यह जाएगा हमारे आपको यह आपको घू कि इसकी अब जो हमारे पास नमबर थर्टीन आ रहा है उसको उपरा देखते हैं यह देखा देखा सवाल लग रहा है तो चलो देखते हैं क्या सनारी बनता है यहां पर ट्राग्राम शूद्दा बॉल ओपी डव्य हैंगिंग एकलिव में इसका मतलब सारी पॉर्स बॉड़ी पे लग सब्सक्राइब करें अब यह दो देखा रहा है पॉर्स इंटेटीजिए और शुट्राइब कॉम्सा रलेशंशिप करेक्ट चलो वर्किंग करते हैं सबसे पहले मुझे जू बिल्कुल ओफ लग रहा है वह टेंशन लग रहा है तो टेंशन को इस्विक इसप्वोंट्स मे डेकदाउन परसे तो जहां से एंगल बनता है वह पॉस्त अपंसेन करें तो जो एंगल हमारे पास यह बन रहा है वह यह बनेगा अल्टरनेटिव एंगल्स के सब्सक्राइब के बराबर हो रहा है तो हमारे पास क्या हो जाएगा बेटा पी के बराबर हो रहा है सब्सक्राइब पर लुक्राइब हम यहां पर एक काम और कर सकते हैं और वो यह कि अगर हम इन दोनों के रिजल्टन को देखें तो क्या होगा विटा अगर पी ऐसा ही है और डब्लीव ऐसा है कि प्रूटेल रूल अप्लाएगा रहा है तो क्या होगा हमारे पास इस तो बटाइब को यह वाला और यह वाला रिजल्टेंट एंशन और रिजल्टेंट एक दूसरे के अगेंस आरे हैं कैंसे लावन है ना क्या कहरे हो बटा लेक्शर के दौरान मुझे खामोश उन्हें दिया करो उसके बाद अपना इंपूट दिया करो थाकि मैं हो जाएगी को समझाने में थोड़ा गादा लगता है तो इसको रिप्रेजर्ट कर रही है यह वाली इसको रिप्रेजर्ट कर रही है तो हमारा जो तो बिटा अगर मुझे यहां पर सिनारियो देखना है तो इस तो नाइंटी डिग्री का एंगल बन गया यह नहीं है कि अप्लाइप आपाइटा गॉर्प से रहे हैं आपॉर्ट निग्री के सामने वाला है पॉर्टनियों होता है यह नहीं है विच इक्यूएलंट टू ए जान बेस हमारे पास किसके बराबर है विटा तो पुछ यह बन रही है हमारे पास टी स्कॉर प्लस डब्लु स्कॉर यह एंग एक सी जी डूब्या सी है उब्च एक्स्प्रेशन पॉर्डप्र उट्री इस करेक्ट विश्प्रेशन की जू है वह बिल्कुल इसलिपर फोर्वड को स्टान है हमारे पास को स्ट्रिट कर लोटी होता है अब जैसे मैं आपको बूला तैं मिक्स कोशन जाता है कुछ आपको निचे लो डिए कुछ in an Eclibium still water to forces that also act on the ball are the weight and the arthritis, sorry, वेटा क्या बुल रहे है कि surface of water है कि the ball है जो surface of the water पर एप प्लूट कर रहे है तो कि बॉल का वेट है कि अब बॉल पर लगने वाली अब फिर अब करने ही है कुछ रहा करने ही है कि देंसिती अब आप अवड बॉल्य अब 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 उसके पोड़ेंगे वाली अब इस विस्टी अपर्फेंट अब अब थे जिक इस निकाल इसे काम करेंगे उसका फोड़ा सबस्क्राइब आप्याइगा तो सबसे बहले तो हमें काम करते हैं कि यहां पर हम लोट की बात करें कि दौरान जब हम बात करेंगे विल्डफ होके आएगा आएट और अप्सर सब्सक्राइब होगा और विए और किसके बराबर आपटेक के तो पर्भाटेर और वाल्यम बराबर होगा मास अपननन डैसिट नाव अवंट तेल यू यहां पे जो डैसिटी है कि वह लेकुइट कि वह और और यूँच्छ हमारे पास प्वत आपशिक्ट पूंच तो पॉइंट ॉइदिध म्हां लॉज़ए वह जाूँच्ट वह होगा तो यहां पर हुआ है अब देखते हैं आगे की बाद परसंटेज मिल रहा है तो अगर मैं यहां पर देखता हूं कि मुझे क्या परसंटेज मिल रहा है जो मेरा आंसर आ रहा है फाइव इंटू टेंग पावर माइनस फूर इसको अगर मैं पूटल वॉल्यम से डिवाइड कर वाता हूं तो क्या रहा है मिटा इस अगरेंगे लिए पॉइंट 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 फॉर बनीट अगरें यहीं कहता है मुझे पाइड होगा और यह ब्लो वाटर का आया ना अगर अब फ्रस निकालिए तो इसने अब बोलें अंग्रेंड में से मैनिस कर देंगे जो आफ है वह हमारे पास बिलो वाटर जो हमने वी उपर निकाला है ना वह बिलो वाटर है कि अब कि एक मैटर को तो यह हमने ब्लो का निकाल लिया ना टोटल हंडेड होती हंडेड में से माइनस कर नेंगे तो फिर 62 आ जागा एप्रोक्स प्रॉक्स किया है ऐसे है तो मारा च्मानतर आहे वो 30.4 पर सिंट आ है तरी पॉइंट पॉइंट हो पर दो प्रस्वत्य तो जाग से आधा हुरा ही और नहोंता है तुर सब्सक्राइब थो यह अफ्थ्रस्ट जो वो उस वज़ा से आती है जितना अब्जेक्ट विदिन दा वॉटर जा रहा है तो हमें जो उपर वॉल्यम मिली है ना यह वाली यह इस पर्टिक्लर पार्ट की पता चब दिए वो मुझसे यह वाली वॉल्यम मालूम करने का बूल रहा है सही है ओके आगे बढ़ता है अच्छाज मांसे उन बगी यह पुल्ड आलोंग बाद वार अटैस्ट फॉर्ट मॉर्य ने खेंगे उप्रश्य को अगय बच्चान। अगय बच्टन। 200 newton constant tension sorry man and buggy travel at distance of 20 meters along a straight horizontal path the wire and the path of the buggy are in the same vertical plane what is the work then by the tensions on the force uh by the tension force on the man and the buggy so we come to the we have to break down one yeah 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 is अब बताओ बदाओ मोशन कौन से एक्सिस में हो रहा है एक्सिस में हो रहा है इस एक्सिस में हमें इस कॉंपोनेंट के जरूरत में है हमें है इस कॉंपोनेंट को रहू है जो क्यों होगा तू अंगिल बनता है वो कॉस का फंक्शन बनता है और उसने मुझे डिस्टेंस कितना बता है क्या है तो वार्पोटा था एक्शन टूबी जानी बन फिस्टी फ्वॉन्ट्व एवार तूइंटी जी इन टेड़ो एक्सिरे जानी जी टोइट नि टी पॉनट दी लोग ए च्पी जो कि राउंड ऑफ हो गया हमारे पास क्या बन जाएगा जी पएफ इस पॉंट ग्वन आयब अब लेचिजब तरफन इनोड स्रहूं प्राइय। कुछ सा स्टेटमेंट हमारे पास जैसे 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 बाल हमारे पास एर में राइज हो रही है तो यह बात तो ठीक कहा रहा है करेंड इनर्जी डिप्रीट हो दिख जाएंगी वाय नॉट दी पॉर्द अब विकेशन विच पाट बेटा मुबशिर काइंड दादा बेटर ही होता है कि आप माई कॉन करके जो है आपना सवाल पूछ ले अब मुझे नहीं मालूं आप कौन से पार्ट को कि 1101 पे मैंने आपका मैसीज देखा है तर फॉर्शन थर्टीं थर नहीं है एक्रेशन नहीं बन पादे नहीं देखो डब्ली तो मारे पास टी कॉस थीटा के बराबर है और यह एंड डब्लू की टैन्टीटा के बराबर ते नहीं तो यह अब अगरा आप लाँए अगरा आप अपान कॉस करते हो तो अगरा दोने एक्रेशन को डिवाइड करते हो तो पी से पी कर जाएगा था नपॉस टैन हो जाएगा इस पी अपॉन डब्ली ओगा तो पी बराबरे डब्ली टैन पी ताइए यह उल्टी बात कर दो कि यह मुँश्य जी से रोके अचा जी तो हमने बोला के करेंटेक नजी तो काम होगी वट पॉटेंशिन इनर्जी तो हाइट इंक्रीज हो रही है ना बॉल उपर जा रही है तो बढ़नी चाहिए करेंड़ ने जी अचीज एड़ बाल डिक्रीज इस ग्रावडिशन प्रोनेशन नेजी इंक्रीज इस इस दोन साथ बाते की को रही है ऑटा कान इनर्जी अचीज एट डिक्रीजा इंक्रीज इस नो जो बोल ड्रेम में इक आंगे अड़देंगा नेची मुटा यहो टर्ग आगे आगे जारैंगे सुस्पेंड़ अचीज पर्वाड इप्री इंक्रीज वाड्य इस फिजित का Height h of the lamp above the floor is measured. The middle wire suddenly breaks and the lamp falls a small distance. As the extension of the remaining two wires increases. Extensions are what is this? The wire obeys its flow. When the lamp is in equilibrium, Height h of the lamp above the floor is measured again. What is the difference between the two values of wedge? In the two values of wedge, we have here what difference build-up will come when we talk about it. Is it true? So, if we have a scenario, if we have a hook's law, if we have a hook's law, then it goes to TX. If there are three wires in parallel, if there are three wires in parallel, में हमारे पास तो तीनों के उपर जो वेट आप दा लाप लेपां जाओगा, इकोली डिवाइड होगा तो तही है, हमारे पास हुक्स लॉप्लाइ हो रहा है, तो के हमेशा से इंपर है, हमें दूछरे से नहीं के बाद करते हैं, अब जो हमारे पास स्पोर्स लग रही है, तो पूरा का पूरा वेट दो वारे पर डिवाइड होगा, कैसे अब हुक्त लॉचान के ओ क्या घ्र काथा सब्सक्राइब घ्र कोश्म काथ चरहं आधा हैं विए वारे पास हुक्त निकाल चुक्राइब निकाल ह्या है, हमारे बोच बोल रहा है हमारे पास बश्तपा है बेटा आ है, एक्स बराबर हो जाएगा 1.2 दिवाइड़ दिवाइड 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 तो पहले हमारे पास यहां पे जब हमारे पास तीन वायर थे तो सेनारियों क्या था हमारे पास कि वैंडियो वलद आई जाल था याल निवपर दिवाइड पालएं टो फिर ओपन ट्री वाइरस के साल वह आपकी वन डिवाइड प्रुए प्रॉंटट तू आहिंए ने मेरी वाइप डिवाइड वाइड फॉर बात वही है पाईड पांट 6 इस गई पाएड़ पांट 6 इस कि यह बेटा हमाने हमने यहां पर दो वाइड के साथ जो है ना जो आ रही है वो निकाल लिए अब तीन वाइड जब हमारे पास होंगे प्रेंशन हमारे पास क्या होंऑ चाहिए पर अब वायर्स पर अब इस पॉइंगे तो वह तो इतों बहुत अठान है और पॉइंट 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 वायर की हमारे पास पॉइंट फॉड गिवन है और दो वायर के एक्स्टेंशन हमने निकाले लिए एंडाट इदाव आमने कुश्शन कब दी कि तो दुबारा बता दे वीटा देखो तींवायर की तुमाइं एक्स्टेंशन गिवन है वह आहिए और दो वायर की एक्स्टेंशन हमने यह पर निकाल लेए किस तरह ती समय हमाने पास डिवाइड रे 3 हो रहा था तो यहां से हमने की वेल्यों निकाल ली डव्यों बन फॉइंट वेल्यों था जब तक फॉलों फॉलों हो रहा है के की वैल्यों हमेशा आप सेम पूट करें एलाड वैं अंमने की जगा णे लग्यों कैज फॉन पॉइंटू-कषार डीर पोई क्षेंट सॉक्षार को वर्टेसर और चीज थे हमारे पास जो वर्टेंट को रिप्रेजेंट कर रही है तो इसके बारे में हमने क्या बात की थी area under the graph हमारे पास energy जो particles को move करवाने में इस्तेमाल हो गये है जब आपका wire force apply करते हो wire stretch होता है how do the wire stretch rubber band stretch होके क्या होती है पतली हो जाती है पतली होने का मतलब क्या है molecule move की है so that energy is lost that energy is being utilized in stretching the rubber band so yeah area under the graph इन हमारे पास force extension graph जए energy को रप्रेशन करते है and energy in work has same unit तो area under the graph हमारे पास किसको रप्रेशन करेगा वर्थ को रप्रेशन करेगा रप्रेशन करेगा okay gradient of the graph तो क्या होग बिटा same constant चत्र आगरपिंड वार्णि हुआ आगर खरागलों आगर वार्खट्र मिजलकिकी अगर्मान बीज चूरप बारत्नि चूर्छ यो पर दीचे न When Warum प्रिंडेंस, बीक बीज च।र स्कूर के मादेटितो बारत्नि अबम में ऊष्णज कुंक्ो था देखो हमारी जो वेव है न वह उपड़ जा रही है तो बच्चे को क्या करना होगा वाइद बढ़ाना होगा वाइद बढ़ाने थे क्या होगा हमारे बास अलॉंग वाइद से डबा जो है न वह व्यादा वुल्टेज को एकुमोडेट करें अभी जैसे यहां पर पांच यहां वो अगर उसका अम्प्लिट्यूट था तो फ्रॉस के अगर हमारे पास वाइद तो 20 वोल्ट 4 वाक्समा राएद तो अब थो बॉक्समें आ जाएगा तो वाइद बढ़ाने था हमारी विफ का अम्प्लिट्यूट था वह कम जगह में कवर होगा तो वाई गागेह न और हम चाहते हैं हमारी वेव कुछ ऐसी बना एक पूरी देव स्ट्रेस पे दिखाई जो इसका मतलब हमें क्या करना होगा ताइम बेस बढ़ाना क्यों अभी हमारे पास लेटे हमारी वेव जो है वह वह तक्रीबन पंदरा वॉक्स में हाफ हो रही है और थीज बॉक्स में फुल हो रही है तो अगर मैं चाहता हूं मेरी वेव पूरी की पूरी कम्प्लीट हो जाए तो वाट दू आप टू दू मुझे एक टाइम बेस या एक बढ़ाना होगा ताकि हर एक डिविजिन ज्यादा टाइम को अकुमोडेट करें और हमारी वेव जल्द बिवानि में व्रलि एक्सेस पे चीपे बड़ी लाजते हैं उत्री चोटा घ्राउ बन बंदा है उत्रा इजीव एकमोडेट हो जाता हो घ्र जितनी ब्रीवानियर ड़ू जालते है जोिस प्रेस होताइं वह तंहीं कंट्रो लो जाता है बाहर निकल जाता है तुर्ज सभल जा यहाँ आगे बड़ते हैं तो ग्राप्ष वेरेशन दिस्प्प्रेस्मेंट अब अब्रग्रसिव देड्ड? टो मेसरमेंट एक्स्वाइब अडर्ड वाट्टॉ वोट दू एक्सप्र अब रिट्यूट्यूट और तो अलगे पास वह अनुऑ को अगर एक्सेक्स फर डिशंट ओताना तो यह वेवलैंट होता है आगे बढ़ते हैं एकार ट्रावल देडा कॉंसरेंट स्पीड अलॉंग दा श्रेट लाइन पीक्यू लावड इस्पीकर एड़ेश्ट दा कार अमिट्साउंड ऑफ इस त्रॉप्स्ट्रेशनरी ऑब्सेरवर इस एड पॉंट इड कर रहा है कार कॉंसरेंट स्पीड पे लाइन पीक्यू बे ट्रावल कर रही है लावड इस्पीकर एड़ेशे कार से जो साउंड की फिटेंसी अमिट कर रहा है क्या चीज हमारे पास हमारा लड़का जी जो अब्जर्वर नहीं सुनेगा ठीक है अधकार मूब्स सौंपी टुओ लबकार जब यहां पर आ रही है कि एट्टोर हुआ था। हमारे पास हमारकं ऑब्जर्वर की क्या औब्जर्वेशन होगी यहां तो सब्सक्राइब आइए पास इस होगी ने फिर होगी श्युणिक तो हमारे पार इस हमारे है अपरोचिंग करेश़ प्रॉचिंग दा अब्जरव यह तो श्युक्राइब अप्रॉचिंग निटर्विंग तौर्द दा प्रिकेट, क्यांकर बीगिन, क्यांकर भीर्ट का दूकर प्रिक्विक्टीश काव था कामचसरा था क्या सोफिवर्टी क्या है कि इसको लाक समय होगा। झाल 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 युँँँँँँँणचमिर। तचितلर स। कोईएकन सहरो आव disgust लुट कि अज़िए वाव निया उन्याट कि अज़िए अच्छिए एप आप गार्ड तुटि प्रिकेंशी की बिटेगो नहीं पर हमारे पास इसके दर्मियान डिस्टेंस तो डिस्टिन चम हो रहा है सही है तो दिस्टेंस हमारे पस क्या फॉम्ला है हमारे पस आफ डैशी को है डिपोज टू एपन वी माइनस स्थिट अभी कह सपीड ऑस्ट साँड साइट था साथ साथ P से ओ थका का फासला होगा ओ रहा हिसकार से तकका फासला कम हरा हिसका मतलब तेख्या οिखल हमारे पास साथ साथ था का मतलब अ if that horrible value इसलिक है विदिशली त्रीकेंसी आपके पास एधसे जाधा होंगी तैंट हमारे पास कार से ऑब्जरवर काइद सब्सक्राइब काम हो रहा है जिसके जैसे हमारे पास जो डिस्टेंस इन्टाइम वाला फेक्टर एश्पीड वाला वह वह भी कम होगा ठीक है एड़ वहाला का मोगा तो ओर आल डिनॉमिनेटर बढ़ेगा दिनॉमिनेटर बढ़ेगा तो आफ डाइस्टाम ना आगे बढ़ते हैं तो उकर तो क्रियर बढ़ेगा नाच प्रॉमिने मिलेंगा नाच ही बिटेयर बार, य्यूड़ा य्यूड़ य्यूड़ Modell K खिव which gives the wavelength in order of increasing wavelength from left to right increasing wavelength from left to right हमें कौन दी रहा है यहां पर कुछको में डिसक्स कर दो हमारे पास radio wave, microwave, infrared, visible light, ultraviolet, x-rays अबर आप left से राइट जा रहे हैं तो हमें बात करने हैं बढ़ाने भी तो हमें इस तरह चलना चाहिए तो increasing wavelength यानि सबसे minimum कौन है अच्छा आप देखो हमारे पास values कौन कौन सी है यहां पर radio wave है, साहिए, x-ray then 30 mm wavelength of radar transmitter, radar transmitter हमारे पास कौन इस्टिमाल करता है यहां पर हमारे पास microwave ना जाए हैं आप ना आप देखो हमारे पास microwave ना जाए हैं उनलाइट है तो है यह फोगा है कि चेह जदिवेंड होगा तरड होगा जो सबसे पहले हमारे पाद क्रम और पर divided रिडियो वेव रिडियो वेव का नमबर क्या है क्या है वां प्रेट की आइए टिक है अवर्टिकली पोलेराइब विम फ्लाइट इस इंसेट नॉमली और पोलेराइधिं प्रिटर ट्रॉन इस है युद्धित थिदन को रिडिटिग्ण हे सव नहीं सब्सक्राइब भर्टिकिव सब्सक्राइण और अप्रिट थे लौके इस अप्रिट किया किया देए अटिएगं गयर मेले सिंसिटीश का अमें दो यह वह रिशो है जब इंटेंटिटीज का रिशयो मिल जाएगा तो उससे हम लोग रिशयो निकाल लेंगे किसका बिटा हम तो आई पूस को यह अपॉट इनॉट क्या हो जाएगा आई के ट्रांसमिटेट इंटेंसिटी और आई नौट क्या है माक्सिमम या इंसिदेंट इंटेंसिटी तो को सुटी की वैल्यू कॉस 50 होगा ना उसने उपर देगे सवाल में बोला वह वर्टिकली पुर राइस तो हम बीच में से लाइन मनाके 90 में से 40 को माइनस करेंगे 50 बच जाएगा तो यह हो जाएगा हमारे पास पॉस्टी की वैल्यू निकाल लें तो यह नो आई किसके बराबर होता है के इस पॉर है नहीं आई और के में क्या रिलिश्य आई पॉर बराबर हुजाएगा पॉइंट फॉर वन डाने के लिए हम जैसरे करेंगे दोनों तरफ फॉप लगाएगे तो यह पॉन नौड क्या हो जाएगा अड़रू 0.4 रचाहरू पॉईंट उट्स फॉर पॉइंट इस तॉट्क है थो प्रोग्राइट मेट अपॉंट फिर पॉइशन मस्ट थी मैट वर शुबर फॉडिशन वर शुबर फॉडिशन ऑफ आपर जूब टॉब्स वेड और वेश्ट फॉर फॉर सुबर पॉडिशन ऑफ तो अपर बेटा हमारे पास यहां पर क्या सिनारी होना चाहिए गलत बल्दी की बहुटे होंगी तो अदुनेशा एक दूश्य एक इम्हांस करेंगी फिर नोट कैसे बनेंगा इस्टेशन अदी बेंट रॉम मस्ट पी ट्रावलिं इन opposite direction the waves must be traveling in opposite direction sir what's the stationary waves sorry progressive waves की बात हो रही है so they must be in phase so though progressive wave को super impose करना है so हमेशा उनकी condition ये तो नहीं होनी चाहिए वो in phase हो out of phase भी होंगी या पर उनके दरम्यान phase difference होगा तो भी वो progressive wave के लाएंगी they must be traveling in opposite direction that is the condition of stationary wave they must be coherent ये सिर्फ और सुर्फ डबल स्लिट experiment के लिए valid and they must be of same time that is basically correct अगर superposition करनी है तो एक sound एक light नहीं हो सकती उनकी type से दोनों ट्रांसवर्स हों दोनों की नेचर से तो भी आंसर रहना चाहिए आगर बड़ते हैं सुर्फ डी वरके वरके को गवा जवेटा बिल्कुल ओगा a string is a stretch between the vibration generator and a fifth point when the vibration generator is vibrating at a frequency f stationary waves with five nodes are created in the stretch of string there is a node at the end of the string that is attached to the vibration generator okay the frequency of the vibration of the vibrator vibration generator slowly increase frequency what is the next frequency that produces the stationary wave on the string next frequency okay so wait a minute what is the next frequency that produces the stationary wave on the string general formula f1 v upon 2l okay fn nf1 and lambda n kia hota a a tuelle oren कि इतने लूपन रहे चाल लूपन बन रहे तो यहां पर हमारे पास प्रीकेंसी क्या हो रही है हमारे पास प्रीकेंसी हमारे पास हो रही है fn आप और इक पूर एक और यहां पर उने भी ha कि आप पूर क्या बोल रहे हैं यहां पर गईड़कर वैंब्रेटर जग्रेटर इंड़ेटर इस वाइप एप्रेटरिंसी ओप को वह वोल्य मॉलें अवाट इस त्रीक्वेंसी डाट इस प्रोडूइस रूंगी वह जो फॉटाइब फॉन-टी फॉट्री की वैल्यों क्या जो है फॉट पॉन-फॉर थाइगे ना अगली जो वेव आएगी इसके इंतर कितने लूप बनेंगे वन तू थी-फॉर- एक दोफ तू फैसे ओपाय नोगा तथार्पाइब और फन की वेल्यों आपने मणा लिया तो कि किता है अपन पॉन पॉर जाएगा। को एगा है ऊणमेर टूंट वाइव है का इदा आख यह तो को यह बरते हैं यहां तक लियरें यह संब निे स्वाइब एपकेर विश्द रिपल्ण पहल क menor प्रिक्षक फचिंपल दपए संब बारियर दिद द्मिंस्तरेजद आप स्थक्वेर। आरप चैनलि यहां टिन अपर टाल थैजिस्द आप कि शमान का पहल दाएं तो बिटा यहां पर क्या सेनारी हो रहा है वेजलेंग एज लेस देन दुट जा तो क्या होता है अभी प्लेम देट्रेंट प्रेंट प्रॉज और दीफ्रेक्शन हमारे पास क्या होगी वाट चींज इंक्रेज़ अमाउंट दीफ्रेक्शन अगर मैं चाहता हूं बलग जड़काइं तो हमें करना होगी ट्वेटा वडराबर या इक्वल में D के, यह D है, इगा तुट क्या हो रहे है, क्या कह रही हो गटा, सर्यानी प्रॉप्ट भी होगा डबल दविट्ट अफटगाप डबल दविट्ट अफटो डबल दविट्ट अफट गप, नाई भी प्टा, हे तो फिर यही सेनरियो में आज़ा रहो हूं वो बोले दिफ्रेक्शन दाड़ा हो और तभी होगी दिफ्रेक्शन दाड़ा जब आपके बाद सर्क्लर वेफ्रेंट बन रहे हैं नहीं समाओ मुझे या तो डी को कम करना पड़ेगा या तो वेव का वेवलेंथ बढ़ाना पड़े स democratic दिफ्रेक्शन गेंग मेंट है या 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 फीस अ वेवलेंघ धश्रेक्शन समय हा दिफ्रेक्शन आप्टान जेख्ड़ेंगी थी के र soldier जैर कि जैके शिक्ति आप्लिर फीट्रेक्शन टिब करत वेवलेंगा लिऑत्स चर्थίο और 0.12 mm apart यह विवलेंट है यह यह है डबल फ्लेट की बात होने हो लिए है इंप पररलल कि के अब्राइट फिंगे अन्ड वर सब्सक्राइशन 7.5 संपिर व्यों तो आप से क्या बोलने मीटा वाट इस देस्टेंग बिविन दट्सलेट दा श्क्रीट अध्य है यहने दी मांग रहे हैं तो एक सी कुस्तू लैंब्डा दी हो रहे हमारे पास पॉर्मला है तो यह क्या हो जाएगा एक सब्सक्राइब यह है पॉइंट वन टू मिलिमीटर है मीटर में कन्वर्ट कर लो एक समारे पास क्या है वर्टा सेवन पॉर्ट पाइप सेंटीमीटर है मीटर में जाने के लिए एक्स्पॉनेंट माइनस दू लैंडा है चिक्सुक्ती मैंनो है तो एक्स्पॉनेंट माइनस दू इसा यूनिट में लेकि चले हैं तो आंसर भी हमारे पास ऐसा यूनिट में आएगा कि बार्ट सदीन पॉंट एट विच इक्वेल टू लेक्वेल टूनिटों लिए लिए 30 F10 बदेस् वैन वरेश такое okay a beam of light from the laser is incident normally on the diffraction grading the diagram shows the second order maxima that is being produced k the grading as line is facing this angle between the two second order maximized 110 तो यह अगर मैं जन्रली बात करूं संटर के साथ तो यह पच्छ पंड दिए तो यह तो नौ वारे विडिए तो पिटा क्या होगा हमारे पास एंड विपास विप्टिशन ग्रिटिंग फॉम्ला होता है विप्टा विप्टा थीटा अपॉन एंड बताया वह नहीं एंड वन एक्ट्वन मानस 6 एंड एंड ले में टोड़े टिका दिया 55जैन और व्टे कि ओन दर ने ओंड मैंद मैं ध्र्ली ऑने सेवं झाल फॉर पॉर फॉर ने एक्श्पनेंट माइन स्विछल दर्ब 1 ऑपॉर पॉर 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 फॉर पॉर पॉर वन एटर वां तो पर दियों के निस एपिटा मेरा अंसर यहां पर आ रहा है कि अपर पार तो कल्कुरेटर में आरे है वो आरे 4.09 एच्पोनेट माइनस 7 तो 4.09 रांडोफ कि 4.1 हो जाएगा 4.09 एच्पोनेट माइनस 7 पॉपाइए पॉपाइए नाइन एक्वनवान सेवें एक अप्षिन नहीं आँचारें पिए आगे बढ़ते हैं एलेक्रिक करेंट आप मेटल वाइड पूर मिलिय अपर एक्टर हम अन्हें प्रिक्ट कोई नावाय में आप तैना इस आप एक गंटे में तिन हराइब आप एक गंटे में तरिया चार्ज कितना आजाएगा बिटा पूर एक्टर माय प्री मॉल्टिप्लाइबाइब तैन मॉल्टिप्लाइबाइब इस इस अबल्भी तो एक एक एलेक्ट्रॉन ऑगट्टी तो नेख्टिट गाएब लृट्य चार्ज का निय। परकंचिन नाज Milट इनड you're a… एक एक लिए शो इनड तैन मों अन्ड़ ंक्ट्वні तो छ मोंơn छो एक टॉटिंदू तॉम बात एक ही है और दिट आईवी करेक्ट्रेस्टिक और फिलमेंट लैंप बेटा आईवी कोई सिंपल सी बात है फिलमेंट लैंप में क्या होता है काइम गुदरने के लाता है टेम्परिचर बढ़ता है कि यह तक जब बोल्टेज बढ़ता है इस बढ़ता तो करन रिर्ट करन जैसे जैसे बढ़ेब करन काम होगा च्रुट कर रहा है रॉंग में यह तो हो में धू객 कंन। तरह नहीं होता तो बस्ता है श्रिफ दी एको करेंटी वाल्यू का मोरी एक अनके साब था तो यह परेंटी वेल्डियो देखो डिक्रीव देखो इस सरे दियां साथ आजवर्पकन साथ्य behaviour बस्ते है तो यह दिन सुछगोंटि एक न तरह जोड़ड़ करेंट्र सब्स्ता है कि अगर यहां पर हमारे पास की बात हो रही है तो सिनाइदियों क्या बिल्ट अब हो जाएगा हमारे पास कि दोनों की अचा वायर श्रेच किया है निवायर की नीचर चीज नहीं होई गुट पॉइंट यानि आर पी अपॉन एपाउन आप अगर नेचर चेंज नहीं होई मतलब तो रेजिस्टिविटी भी सेम रहेगी इससे यह फाइल तो इससे इस मेटीरियल की नेचर पे डेपेंड करती है तो इससे बाटरवार की लेंच यह है प्रॉश्टिविटी यह है और रिवेस्टिविटी यह है तो यह तो इससे तो देन टेस्ट यह अव्टू आ गया ओके वॉल्यम से यह ना अगर पहले हमें काम करना पड़ेगा और वो यह कि अगर निकालना पड़ेगा तो पहले आरवन निकाल लो तो हमें गिवन है टी पॉइंट फाइव इंटो टेंगी पावर माइस सेवन यह यहां बॉइंट फाइव और यह में गिवनीं है वो यह अब आरवन की वैल्यू मुझे पता चलगी यह 0.1944 एवन मुझे पता है 4.5 exponent minus 6 divided by L1 पता है 2.5 तो पॉइंट पाइए नौ मुझे कह चाहिए चेंज इन दे रिस्टंस ऑफ द वायर पहले रटो निकालते हैं चेंज भी निकाल देंगा यहां पे लड़िको को मल्टिप्लाय कर दूँगा लड़िए हमारे पास है 2.65 और एटू क्या ज़गा हमारे पास तो पहले जो वॉल्यम थी बाद में भी वोई वॉल्यम होगी ठीक है पहले वॉल्यम हमारे पास क्या थी वाद की वॉल्यम क्या है क्या हो जाएगा वन अपॉन अपॉन एक माट्रों को यहां पर हम थोड़ा है ना कट्दाउन कर सकते हैं एवन एल्वन तो इसके बराबर है आरवन एवन अपॉन एवन एवन पर आटन मल्टिप्लाय होगा है और यह तो नीचे आगा है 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 मैं सोच यह था यहां पर इट्स अप्सिक्यूट कर दूंगा बट्ट आसे हैं वाला पार्ट जो भी यहांपर फॉसिबल हों नी पाताएल्व intriguing को अ प्वैलियू कि यह.वन तो इवन हमारे पास चै요 के अ तर शाहिद 4.24-6 आ रहे हैं यह कोई क्रॉस कंफिर्म कर दें तो अच्छ है 4.24-6 कि वैल्वन की वैल्यू हमारे पास है 2.5 अब यहां पर एल्टू भी आ गिया है एल्टू हमारे पास है 2.65 और एटू तो निकाली के बता रहे हैं वह 4.24-6 सब्सक्राइब करके देखते हैं 0.1944-4.5-6 0.65-5 4.24-6 मेरा अंसर आ रहा है 0.2187 यह बात की रेजिस्टेंस है यह पहले की रेजिस्टेंस है दोनों का सब्सक्राइब करो 0.2187-0.1499 दोनों का लेक्राइब सब्सक्राइब अगर पॉर्ट दोनों के बाद अब देखो अचानक आसान सवाल आहे और एक थोड़ा था अब फिर देखो एक असान आ गया क्या सिंबल माइक्रोफोन का तो माइक्रोफोन का सिंबल हमारे पास क्या होता है यह सिंबल जब मैंने आपको बढ़ाया था तो इसमें दिखाया था बैटरी विद इंटर इंटरनल रिजिस्टंस है ठीक है वाट अपन्स तु दा रीदिग अधर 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 बंशनल रिजिस्टंस है तो बाटरी का तो बाठरी का तो बिल्स दा राइस्टन साथ है यह थैक्छा डाता हुगा है तो आधर इंटर्न अधर चृट आदा है यह बहुत जाना होगा और इसक्रबहूट बहूत त्यृ था क्या होगा कम होगा ठीक है बेटा डाइट मींद हमारे बस सेनारियो क्या बिल्ड अपो कर आएगा कि कि गोल्ट मीटियर रीडिंग हमारे पास दिखने के जाए और यह पूरा कैसा पात है बेटा श्रीज पात है इसमें रिजिस्टेंट बढ़ेगे तो करेंट भी कम हो जाएगा तो यह में टेडिंग भी क्या होगी कि विद्धा आगे बढ़ते हैं लास्ट फाइब प्रश्टोंगू पॉर्टेंशल दिवाइडर इच कर दिखने आटरी अप्टरी आप नाइन वोल्ट जिए नागलेजिबल इंटर्शन कनेकिक टु अपनिशन अब इस विच्टर इन पर तोड़ी लंदी वर्का सवाल है इसके बढ़ का मध्टोड़ा करना पड़ेगा य किट्व मैं यहां पर क्या है वने इस-टो एंद और रिश्टों का रेश्टों है यहां पर क्या होगा तो पर भी मुझे क्या हो रहा है एक सो टु एक्स का अगर मैं पारललन निकालता हूं तो कैसे होगा x product over sum यो जाएगा 2x square upon 3x तो यह कैसे 1x कर जाएगा 2 upon 3x हो जाएगा नीचे का प्रहिया अच्छा मैं एक तरीकी से और भी देख सकते हैं वो यह कि जितना दादा रिजस्टेंस होता है उतना दादा बॉल्टेज होता है तो यहां पर रिजस्टेंस 2x है तो 2 over 3 2 2 से कमी होगा 0.66 आ रहा है और यहां पर यह एक सारे लेका है जिन दैट सेनर्यव हमारे पास जो आंसर बनना चाहिए वह आंसर होना चाहिए कि अब तब कि युद्ध सब्सक्राइब यहां तो देख डबल रिजस्टन्स आ रही है यापन रिजस्टन्स आउटपूट पर यहां पर रिजस्टन्स नहीं तुट्ट इस ताइए अवमारे पास भी आंसर मण रहा है तो अपॉन एक्स प्लस टू एक्स बन जा है यह निए पॉइंट शिक जब और ओल इन दोनों का रिजिस्टेंट पॉइंट शिक्सिक्स के बराबर है विच इस बे लेस दें डबल ड़ेद वायर और इसका में वोल्टेज निकालना होता वोल्टेज की तो बात कर रहा है बस हमें मैंने आप रेश्यो मैथर्ड से और या पॉंसेट के पॉइंट ऑफ्यू से बात कर ली आर एक पॉपर्शनल है जिसका सबसे आदा उसका वोल्टेज भी सबसे आदा अगर यह एक्स की वैलियो गिविन कर देता तो मैं डायरेक्ट डिवैडर का फॉमला लगा देता सही है है यहां पर देगो क्या बात हो रही है हमसे यहां पर हमसे बोल रहा है वाई साहँ जाहरे है ओके कह रहे हैं वोल्ट मेरे इस केनेक्ट इट तुड सरगे शून विद तरिक दुड़ पॉलाइटी शून ओके स्लाइडिंग कॉन्टेक्ट को था करूंगा एंड क्या होगा बिटा इतो को पॉद्रिफ इस एक बैटरी दूसरे बैटरी के नेगेड़ पर प्लेस होता है तो आंसर क्या होता है कि गाटरी राड़ पोगे सिट्वोल्ट जाएं कि एड़ जाएं तो इसके मुताबब तो आंसर यहां अब आगे बात करता है जब हमारे पास स्लाइडिंग कॉंटेक्ट पी पे आयो हो कि क्या होगा बिटा हम अट इस पॉइंट इस वाले पार्ट पर खड़े हैं यह तो बिल्कुल जीरो वोल्ट वाला पार्ट है यहां पर हमारे पास सिर्फ और तरिफ क्या होगा हमारे पास इस बैटरी के एक्जिस्टेंस बचे लिए और इस बैटरी के एक्जिस्टेंस की बिना बड़ स्रिफ आंसर थ्री वोल्ट बनेगा और यहां हमारा फाइनल आंसर दी होगा पार यहां आगे बड़ते हैं विटा लास्ट हमारे पास तीन एमसी क्यूज बच्छे हैं जो के न्युक्लिफ पार्टिकल फिसक्स के वो देखते हैं पुड़ॉन अफ मास्ट अपी इन चार्ज प्लस इवाट आफ इन चार्ज अप्टी प्रोटॉन इन अमास्ट तो सेम होगा बैग्णिट इन फ्रोटॉन टाउन है तो चार्ज माइन सी वह को बाइसे होगा अग्युक्लिफ के प्रोटॉन निटी टो नीटेट नीट्रॉन पंपाबी तू नीट्रॉन टोटल अप्ट थ्री अलपा फोर बीज़ तो नुक्लिफ सब्सक्राइब देखो युरेनियुम की इक्रेशन बनाओ नाइनटीटू माइसट्स क्या हो जाएगा और जब एक अलफा निकलता है तो नुक्लान नबर डिक्रीज़ इस तो हम इसमें हमारे पास चार बीटा भी निकल रहे हैं तो बीटा इलेक्रॉन निकल रहे हैं तो बीटा निकलता है तो बेटा हमारे पास नुक्लियॉन नंबर सेम रहता है जब बीटा निकलने पर प्रोडान नंबर इंक्रीज़ बाई वन तो चार बीटा निकलने के बाद निक्लान नंबर इंक्रीज़ बाई पूर जाहिए तो हमारे पाद जो एक्वेशन है ना वो देखो 90 कि तूटोंटी थ्री बन रहा है वह बाद लास्ट कोश्चिन अटेम्प करते हैं देन्वी इन कॉंप्लूट इस क्लास पुच इस्टेट्मेंट अवाट अवाट इस करेक्ट इस प्रोडान बैरियूं है येस दो कॉक से बनता है फैट्राउन है मीजान नहीं है नौट आ मीजान नहीं यह बाद ठीक एरहा है पिड़ा एंसर हमारे पास यहां पर सही बैट था इस दाओ यूज तो ताउद टौद टौद टूट ट्री पी वन वन ताइए बिटा यह से चला पर कॉंप्लोड करतें ग्लाज को थोड़ी दिर में अप्लोड कर दूँगा यह अला आफिस अला आफिस से